राजु स्री वास्ताव अब सब के बीच बहुत चुके हैं आपकी चाई के मज़े को दुगना करने के लिए हलो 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 ठीक है फड़ा और वालू नहीं हलो ठीक है साउंद नहीं सोके यह पीच में है हलो नमस्कार नमस्कार बहुत आच्छा लग रहा है कैसी मेड़ों आई तश्रीफ रखिये चाय के लिए वालू और वालू और और बढ़ा है वालू हलो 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 ठीक है यह तो एक अच्छी फोटो ले ले भी बैठ जा है कौन सी छपनी कौन सी एक ले लो अच्छा ओके बार चाय की तैरी हो रही है इस बीच मैं आपके सामने हूँ और यह यह तीन लोग बैठ जया है एजंडा इनका अलग एजंडा है अलग टाइम दिया है आँ मैं बहुत नॉर्मल आदमी हूँ क्योंकि आम आदमी कह नहीं सकता आम आदमी का कॉपीराइट किसी और के पास है जहां आप नहीं जा पाते हैं मैं बड़े मज़े से घुमता हूँ आज भी आटो रिक्षम भी घुमता हूँ बस में भी जाता हूँ सबसे मिलता हूँ मेरे वही पुराने दोस हैं मारे सबजी वाले दूद वाले उनके साथ में उठता हूँ तो उन्हीं की तमाम बाते करूँगा उनके मन में जो चल रहा होता है वही में जातर पेश करता रहा हूँ बाई सबको चाहे देदो कैसी शक कर लेंगे दो कि नहीं उनको डाइबटिक है आहा मोबत का सफर लंबा है तो क्या हुआ मोबत का सफर लंबा है तो क्या हुआ थोड़ा तुम आगे बढ़ो थोड़ा हम आगे बढ़ें थोड़ा तुम आगे बढ़ो थोड़ा हम आगे बढ़ें बाद में रिक्षा कर लेंगे महंगाई की माँ से भईया सुख की आस गई है आम आदमी के मन की बात कर रहा हूं मैडम आप समझ रही है इसे इसे कर रही है महिंगाई की मा से भाया सुख की आस गई है उधार मांगने लक्ष्मी मैया खुद राजा और गटकरी के पास गई है एक साप ने एक भ्रश्ट नेता को डसा एक सांप ने एक भ्रश नेता को डसा नेता को कुछ नहीं हुआ सांप चल बसा पिछले दिनों जब उत्तर बदेश में चुनाओं एनाउंस हुए जब समाजवादी पार्टी की सरकार आई उससे पहले की बात बता रहा हूँ पुरी सब आईए दे प्लीज आईए आपको दो चाय कोई भी देदेगा प्लीज देए थैंक ये थैंक ये पार्टी ये चाय को बोले तो बाहर अरेजमेंट की है आचाय तो सब को नहीं मिल रही है लीजे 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 एई वाट सेटल हो जाएं सारे आज के लिए पानी के अभी अलग चला है पहले ग्लास में पमीज से दिया जाता है आज के बोतल भेग देदे खुई खोलो पीलो पीलो पीना पीओने तो जेव में रख ले जाओ जूट और मकारी घड़ियाली आसू में घोल देता है जूट और मकारी घड़ियाली आसू में घोल देता है वही आज के लपने देश का सबसे बड़ा नेता है सालीव जा सकते हैं अरे बिल मतलो उनसे गेस्ट है अपने हाजी पिछले मैं एक आइटम पेश कर रहा हूं कॉमेडी आइटम जो पॉलिटिकल है इस अब सुनते सुनते याद आ गया मुझे पिछले दिनों जब उत्तरवदेश में चुनाओ आये अखलिश सरकार गौर्णन बनी समाजवादी पार्टी की उससे पहले बात बता रहा हूं तब हमने आपी के चैनल में देखा न्यूस पेपर में पढ़ा कि बड़े बड़े नेता वोटर्स को भाने के लिए गरीब के जोपड़े में रात गुजारते थे किसी गरीब के जोपड़े में नेता लोग रात गुजारते थे वोट बैंक के लिए तो ऐसे ही रात को दो बजे पुरी साब ऐसे ही रात को दो बजे एक गरीब के जोपड़े में दस्तक हुई बुड़ी निकल के आई अरे को है को खट खटा रहा अरे अम्मा देखो बेहन जी आई है ये तुमारे जोपड़े में रात गुजारेंगी अरे तुम्हारी बहन होंगी हमाई बहन के मारे दस्वारा साल होगा नहीं अम्मा ये मायवती जी है तुम्हारे जोपड़े में रात गुजारेंगी आई भाई या गरीब का घर है हमाई चार पाई एक है हमारे राहूल गांधी पहले से लेते हैं अरे अम्मा तुम मायवती जी को मना कर रही हो मायवती जी को मना कर रही हो चटाई ले आओ चटाई ले आओ चटाई ले आओ चटाई ले आओ आंगन में लेट जाएंग चटाई ले आओ चटाई तो एक है अड़वानी लेटे हैं किसी ने बहन जी से कहा बहन जी सोना बहुत ज़रूरी है इस बुडिया के घर में मीडिया चारों तरफ है और तीन दिन बादी वोटिंग है आप छट पकड़ लो छट सीड़ी से चड़ जाओ छट जरूर खाली होगी अब सीड़ी को एक तरफ से सतीश मिश्रा ने पकड़ा एक तरफ से नसीमुद्दीन ने बहन जी सीड़ी चड़ी रही थी कि छट से आवाज आई ओत्ता परस समाजवार पर मुखाब परसां अब हमां परवाप परस लेता हो आप आप आउपल, आप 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 आयम खान को आप तो रहा हमान भाल सुपब राम भुपार बीच्षा अवागत रहा हमाय बहुए अखरेश अखरेश कोई दूपार हमाय। हुए हमाँ परिवार ने इस बार समय रहते पूरी जगह छेंक लिए इस बार किसी बहन जी की और बुगा की आविशक्ता नहीं पूर्द धन्यवाद गब्बर के बहुत सारे एक्ट मैंने किये कि गब्बर बुढ़ा होता तो कैसा होता गब्बर हुलकड होता तो कैसा होता और यह पूरा कम संभाल रही है है हाँ बड़ी होनार है हाँ हाँ है ब्रेस्लेस मैचिंग बहुत अच्छा है ध्यान देती हैं अपने आपके बिरीकुट हाई यह बीची एडिट हो जाएगा ना कि गब्बर पे बहुत सारे मैंने इसकिट किये है अभी किया था कि अगर गब्बर सिंग का रोल करते लालू प्रसाद लालू जी अगर गब्बर का रोल करते तो शोले में उस सीन कैसे होता गब्बर सिंग घूम रहे है लालू जी एक कालिया देखाओ मुच्छडवा के ए मोटू धर गब्बर वा इधर खड़ा पगलवा उधर देखा तोरे से पूछ रहे हैं अगर कोई बताओ हम गुरूप के सरदार हैं इसको मना मालूम नहीं बुर्बक को एक कालिया अरे कितना अदमी थे अधर सरदार दो आदमी एक बसंति का आदमी था दूसरा शुर्य का ससूर था काय गोल-गोल बोल रहा है सिध बोल हमर सिंह के मित्र रहे होंगे तो ए सांभा सुकड़ा देखो एक हटी को उपर बैठता है उपर बैठता है का चील का हुआ अस दोस्ती हो गया अरे रपट पड़े गिर पड़े अस्पताल का खर्चा हमें देना पड़े काय उपर बैठ रहता है अग बांगड़ू अग अचा हो सब छोड़ो अरे कितना जुर्माना ठोके है सरकार हम पर चारा घुटाले के लिए पूरे 2000 करोड अगर अभी तक आप भरे नहीं है हम भरे हैं नहीं भरे हैं तो रहत पूछा है नितागिरी करते हो और ये 2000 करोड का जुर्वाना हमरे उपक काहे लिए है यहां से 500 500 कोशदूर गाओं में जब गाय का बच्चा भैंस का बच्चा चारा नहीं खाता है उसकी मा कहती खा ले नहीं तो लालू जी खा डाले थैंक यू थैंक यू हाँ हाँ ताइम होगा ओके बात हो रही थी देश मांगे मोर राइट इंडिया मांगे मोर हाँ बात हो रही थी इंडिया मांगे विजे माल गो देखता है तो क्या क्यता है विजे माल लाया अब अभी के लिए इतना ही मुझे सुनने के लिए धन्यवाद बहुश्यक्त अब इतनी दिमांड है तो अब इतनी दिमांड है तो एक बड़ तो अगे ठीक है एक मनिट मैं साथ में अनूंस करना चाहूंगी कि पीछे चाय और नाश्ते का इंतजाम है आप लोग वो भी ले सकते हैं और आपको टेबल पर भी सब किया जा सकता अगर आप चाहें तो लेकिन चाय का कप आप राजू की गप के साथ मज़े लेते रहें राजू यहीं पर है पिछले दिनों बैठी वो ले लेंगी बैठी वो खुदी लेंगी आप बैठी वाव वाव आप कैसे ठीक हो बहुत अच्छा रहा है बगैर शराब के काफिल वाए हैं और बड़ी खुशी से बैठे हैं यह बड़ा मुश्किल होता है लोगों को रोक के रखना पिछले दिनों मैं दिल्ली रेलवे स्टेशन पर बैठा था सुबह चार बजे मेरे कोई गेस्ट आने वाले तुनको रिसिप करने गया था अर्ली मॉर्निंग चार बजे मौनी के लिए सुना रहा है हाँ बिल्कुल रहा है बहुत लोग है आज वैसे आप लोग रोज अच्छा खाते होंगे आज हाँ हाँ हम फिर से यहां से शुरू करों यहां से इतने से खिलकास होगा ना सिंसे रोज खीचते हैं आज खीच रहे हैं पिछरे दिनों मैं दिल्ली रेलवे स्टेशन बैठा था सुबिश सुबिश चार बजे ट्रेन आने वाली थी अपने रिश्यदार को रिसीव करने गया था अब अर्ली मॉर्निंग चार बजे क्या हालत होती है प्लेटफॉर्म पे पूरे प्लेटफॉर्म सन्नाटा मैं केला बैठा हूं सीप पे कुछ उधर कुट्ते बैठे वे थे उधर कुली आग ताप रहे तबी इसे एक्षी आवाज ची गया है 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 हलो ऑन ऑन करो हालो हलो आदि यह कॉलिटी बेटर है प्लेटफॉर्म पे बैठा हुआ हूँ है पूरे प्लेटफॉर्म पे सन्नाटा तो मेरी सीट के पीछे से कुछ डरावनी आवाज आ रही थी जा मैं बैठा हुआ था कौन है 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 कौन भाई उधर से खाथ निकला है रहे डरव मत भईया राम देव बाबा के शिवीर से आ रहे है कापाल भाती कर रहे है मैं बाबा ने डराने के लिए सिखाया है खुल के करो यार अरे यार नमाजन की है योगा का एक आसन है आसन है खुल के करो यार डर गया उसके बाद ट्रेन आई और मेरी आपको ये मश्वीरा है कि सुबह सुबह एसी डब्बे में आप किसी को रिसीव करने जाओ मत एवाइडी कीजिए आप घबरा जाएंगे सब सफेज चादर ओड़े लेटे रहते हैं कितने तो हिलते भी नहीं है नए आदमी डर जाया क्या मैं पोस्माटर रूम में तो नहीं आ गया मैं अंदर आया मेरे रिष्चेदार उपर की वर्त में था स्टेशन आ गया फिर भी उत्रा नहीं उसका क्या प्रोगाम था पुरी शुरू हो गया है हमने ट्रेन तुम लाया है कि ड्राइवर लाया है बोले नहीं योगा का आसन है आलोम अनुलोंग आसन है हमने यह आसन है तुम्हारा यह निकला हुआ क्या सिंगासन है तब ही देखा हो उसका बच्चा बाजु वाली आंटी की साड़ी खीच रह ह हमने यह किया है यह यह दुशासन नहीं बाबा के शीविर में गया योगा से फायदा तो होता है कॉमेडी भी वनती है बाबाजी सिखा रहे थे एए एए योगत करने सोता है इतु करने की विद्या है एए इतु करने सोता है एए यहां पर कोई है जिसका वजन कम हुआ है किसी का वजन कम हुआ कोई है एक महिला खड़ी हुआ शद्दे में कानपुर से आई हूँ मैं जब से योगा कर रही मुझे बहुत फायदा हुआ है मेरा 24 घंटे में पांच किलो वजन कम हुआ है है चोविस घंटे में पांच किलो कैसे मैं प्रेगनेंट थी दूसरे डिलीरी हो गई इस तु करनिक विद्या है धन्यवाद बहुत धन्यवाद थोड़ा तू मांके बढ़ो थोड़ा हम आके बढ़ें बाद में रिक्षा कर लेंगे महंगाई की मा से भईया सुख की आस गई है आम आदमी के मन की बात कर रहा हूँ मैडम आप समझ रही है इसे इसे कर रही है महंगाई की मा से भईया सुख की आस गई है उधार मांगने लक्ष्मी महिया खुद राजा और गटकरी के पास गई है एक सांप ने एक भरश्ट नेटा को डसा एक सांप ने एक भरश्ट नेटा को डसा नेटा कुम नहीं हुआ नमस्कर बहुत नु आच्छा लग रहा है कैसी मेडम है इन आये तर्षीर्ब Mission के चाय के लिए भल्म और हु सिंग भल्म और हो बड़ा ही वालू हलो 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 ठीक है यह तो एक अच्छी फोटो ले ले भी बैट जा कौन सी छपनी कौन सी एक ले लो अच्छा ओके बार चाय की तैरी हो रही है इस बीच मैं आपके सामने हूँ और ये ये तीन लोग बैट जा है एजेंडा इनका अलग एजेंडा है कुछ आएए अंकल तशीर के भाभी जी आप आगे ही बहुत अच्छा लगा नमस्ते ये ले टाइंग योग के अलग टाइम दिया है मैं बहुत नौर्मल आदमी हूँ क्योंकि आम आदमी कह नहीं सकता आम आदमी का कॉपी राइट किसी और के पास है राजू स्री वास्ता अब सब के बीच बहुत चुके हैं आपकी चाय के मदे को दुगना करने के लिए स्रीधों को आजुत कॉपी चाय करें अज़ी है हलो माँसकार जहां आप नहीं जा पाते हैं मैं बड़े मज़े से घुमता हूँ आज भी आटो रिक्षम भी घुमता हूँ बस मैं भी जाता हूँ सबसे मिलता हूँ मेरे वही पुराने दोस्त है मारे सबजी वाले दूध वाले उनके साथ मैं उठता बैठता हूँ तो उनी की तमाम बाते करूँगा उनके मन में जो चल रहा होता है वही मैं जातर पेश करता रहा हूँ बाई सब को चाहे देदो कैसी शक्कर लेंगे दो दूख किमने उनको डाइबूटिक है आहा मौबत का सफर लंबा है तो क्या हुआ मौबत का सफर लंबा है तो क्या हुआ थोड़ा तुम आगे बढ़ो थोड़ा हम आगे बढ़े